StudyIQ IAS Hindi में आपका स्वागत है। मैं हूं Amrit Upadhyay. जी ट्वेंटी की वजह से आपको पता है कि आजकल बहुत ज़्यादा रोड डाइवर्जन हो रहे हैं और कई सारे रोड्स तो बंद भी हैं, इसलिए मैं ऑडियो फॉर्मेट में ये क्लास ले रहा हूँ map In News की। आपको ये भी बताना है लास्ट में कि ये ऑडियो फॉर्मेट में अगर आपको क्लास पसंद आएगी तो करंट के भी कुछ टॉपिक्स मैं इसी फॉर्मेट में लूँगा। आइए शुरू कर लेते हैं। Amrit Upadhyay ज़ीरो ज़ीरो सेवन मेरे इंस्टा का पता है और Amrit Upadhyay zero zero seven Telegram का पता है। इस पर मैं पीडीएफ वगैरह आपको प्रोवाइड कराता हूं और इंस्टा पर इस समय मैप इन शॉर्ट का रिवीजन चल रहा है, आप चाहें तो मुझे वहां ज्वाइन कर सकते हैं। आगे बढ़ें उससे पहले UPSC IAS के लिए प्रीलिम्स टू इंटरव्यू बैच 2024 के लिए तीनों भाषाओं में लॉन्च किया गया है, हिंदी, इंग्लिश और इंग्लिश, तीनों ही भाषाओं में इसे लॉन्च किया गया है। और बैच की टाइमिंग क्या है, 11 सितंबर से सुबह की बैच है, 8 बजे सुबह इस बैच की शुरुआत होगी। तो आप इसमें एडमिशन अगर लेना चाहें तो आपको अमृत लाइव कोड यूज़ करना पड़ेगा। अमृत लाइव कोड यूज़ करने से ये बैच आपको उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिलेगा, जो कि अभी सत्तर हज़ार के करीब प्राइस है, लेकिन डिस्काउंटेड आपको उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिलेगा। इसके फीचर्स जानने के लिए जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है इस वीडियो का, उसमें देखिएगा एक लिंक मिलेगा, वो परचेज करने के लिए भी है और ब्रोशर भी उसमें मिलेगा, तो उसके सारे फीचर्स आप जान सकते हैं। आइए, पिछली बार मैंने आपसे ब्रेग्जिट के बाद यूके सरकार ने जो व्यापारिक फैसला लिया था उस खबर के आधार पर एक सवाल पूछा था। सवाल क्या था, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही है? स्कॉटलैंड, रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड मिलाकर ग्रेट ब्रिटेन बोला जाता है। स्कॉटलैंड, वेल्स और इंग्लैंड को मिलाकर यूनाइटेड किंगडम बोला जाता है। स्कॉटलैंड, वेल्स, इंग्लैंड, और यहाँ पहले लिखा हुआ था ग्रेट ब्रिटेन, जो कि गलत था, इसे मैंने सुधार दिया है। तो उत्तरी आयरलैंड, स्कॉटलैंड, वेल्स, इंग्लैंड और उत्तरी आयरलैंड मिलाकर यूनाइटेड किंगडम बोलते हैं और वेल्स, इंग्लैंड और उत्तरी आयरलैंड मिलाकर ग्रेट ब्रिटेन बोलते हैं। इसमें से कौन सा सही है? जाहिर तौर पर क्वेश्चन गलत था क्योंकि उसमें ऑप्शंस में एक गलती हो गई थी। अब इस सुधरे हुए क्वेश्चन को देखिए और इसके हिसाब से अनुमान लगाइए कि कौन सा सही है। चलिए एक एक करके देख लेते हैं। ये नक्शा पूरे यूके का है। इसकी सीमा की अगर बात करें पूरे यूके की, तो देखिए यहां पर ये सीमा बना रहा है किससे, आयरलैंड से। तो अब आप सोचेंगे कि आयरलैंड तो ऑलरेडी यूके का पार्ट है, लेकिन हमेशा ध्यान रखना है कि जो उत्तरी आयरलैंड है ये यूके का पार्ट है। तो ये जितना ये map देख रहे हैं आप, जिसमें एक वेल्स हो गया, दूसरा इंग्लैंड हो गया, तीसरा स्कॉटलैंड हो गया और चौथा उत्तरी आयरलैंड हो गया, ये सारा मिलाकर हम यूके बोलते हैं। ये सारा मिलाकर यूनाइटेड किंगडम है।
ध्यान बस ये रखना है कि इसमें सिर्फ उत्तरी आयरलैंड ही शामिल है, आयरलैंड नहीं, ठीक है। तो इसकी सीमा, यूके की सीमा लगती है रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड से। अगर वाटर बॉडी की बात करेंगे तो यूके के पश्चिम में देखिएगा आयरिश, आयरिश सागर, यहां लिख देता हूं मैं, आयरिश सागर है। फिर सेल्टिक सागर है पश्चिम में ही। यूके के पूर्व में देखिएगा तो नॉर्थ सी है, और यहां जाहिर तौर पर अटलांटिक ओशन तो है ही पश्चिम में, ठीक है, अटलांटिक महासागर तो है ही। पूर्व में देखेंगे तो नॉर्थ सी है और दक्षिण में इंग्लिश चैनल है। तो ये महत्वपूर्ण वाटर बॉडीज हैं जो आपको ध्यान पर रखने हैं। देशों की बात मैंने बता दी है, इसमें चार देश हैं। कौन-कौन से देश हैं? उत्तरी आयरलैंड हो गया, इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और वेल्स, या फिर इस क्रम में याद रखिए वेल्स, इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और उत्तरी आयरलैंड। इसकी आंतरिक सीमाएं लाल रंग के इस लाइन से बना हुआ है, वेल्स और इंग्लैंड के बीच में। इसी तरीके से यहां बना हुआ है इंग्लैंड और स्कॉटलैंड के बीच में, ठीक है। यहां आयरलैंड और उत्तरी आयरलैंड के बीच में बना हुआ है। तो इससे आपको अंदाजा लग जाएगा जब आपको पीडीएफ मिलेगा तो, ठीक है। स्कॉटलैंड के मध्य में देखेंगे तो ग्रैम्पियन माउंटेन्स है। बस आपको ध्यान इसमें यही रखना है कि ये स्कॉटलैंड में है ग्रैम्पियन माउंटेन्स। तो स्कॉटलैंड के मध्य में ग्रैम्पियन माउंटेन्स दिख रहा है। इसी तरीके से इंग्लैंड के उत्तर में देखेंगे तो पेनेज माउंटेन्स है, ठीक है। और वेल्स में कैम्ब्रियन माउंटेन्स है। ये यहां ले है जो वो है कैम्ब्रियन। तो स्कॉटलैंड के मध्य में ग्रैम्पियन, इंग्लैंड के उत्तर में पेनीज और कैम्ब्रियन माउंटेन्स जो है वो वेल्स में है, ठीक है। मुख्य नदी की अगर बात करें तो थोड़ा सा map को पहले हम लोग क्लियर कर लेते हैं, फिर मुख्य नदी देखते हैं। मुख्य नदी है थेम्स। ये जो नदी दिख रही है ये थेम्स है, जो जाकर गिरती है नॉर्थ सी में, ठीक है। और निकलती कहां से है? ये निकलती है ग्लोसेस्टरशायर से। तो ग्लोसेस्टरशायर यहां पर है, ग्लोसेस्टरशायर से निकलकर यह नदी पूर्व की तरफ बहती है और नॉर्थ सी में जाकर गिरती है। क्वेश्चन जो पूछा गया था उसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन सी है। देखिए कैसे कैसे है, जैसे क्वेश्चन का आंसर तो हम लोग जान चुके हैं, फिर भी इसको देख लीजिए। देखिए स्कॉटलैंड, वेल्स और इंग्लैंड, इन तीनों को अगर मिला दें केवल, मतलब उत्तरी आयरलैंड को छोड़ दें, इसमें वेल्स, स्कॉटलैंड और इंग्लैंड को मिलाकर हम बोलते हैं ग्रेट ब्रिटेन। तो ग्रेट ब्रिटेन में क्या हो गया? वेल्स, इंग्लैंड और स्कॉटलैंड। ग्रेट ब्रिटेन में अगर उत्तरी आयरलैंड को मिला देंगे तो बन जाएगा यूके, ठीक है, यूनाइटेड किंगडम। तो यहां जो बैंगनी कलर के लाइन से बनाया गया है इसमें है ग्रेट ब्रिटेन, जिसमें तीन कंट्रीज हैं, वेल्स, इंग्लैंड और स्कॉटलैंड। और ब्लू कलर से बनाया गया है वो है यूके, यानी इसमें नॉर्दर्न आयरलैंड भी है, उत्तरी आयरलैंड, स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और वेल्स। ग्रीन से ये जो दिखाया गया है ये दिखाया गया है आयरलैंड, सिर्फ आयरलैंड को, ठीक है। ये एक आइलैंड है तो आयरलैंड द्वीप कह लीजिए। आयरलैंड द्वीप दो हिस्सों में बटा हुआ है, एक तो रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड और दूसरा नॉर्दर्न आयरलैंड। नॉर्दर्न आयरलैंड यानी उत्तरी आयरलैंड जो है वो यूके का पार्ट है। उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट जानकारी ये है कि यूके और रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड सबको अगर मिला देंगे पूरे को, यानी रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड और यूके, नॉर्दर्न आयरलैंड और यहाँ है रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड, इसको भी अगर मिला के बोलेंगे तो इसको बोलते हैं हम यूके प्लस आयरलैंड को क्या बोलते हैं इसको? इसको बोलते हैं ब्रिटिश आइल्स, ठीक है, ब्रिटिश आइल्स। तो इसको भी याद रखिएगा, कभी इससे भी सवाल बन सकता है। चलिए अगली खबर देखते हैं। पहाड़ी इलाकों में निरंतर मूसलाधार बारिश के बाद ऊपरी राज्यों में कुछ बैराज को पूरी क्षमता के साथ खोलना पड़ा। इसकी वजह से यमुना नदी का जलस्तर खतरे के निशान से काफी ऊपर चला गया। बढ़े हुए जलस्तर की वजह से दिल्ली एनसीआर को बाढ़ का सामना करना पड़ा है। तो इससे सीधे सवाल पर आ जाएंगे। क्या सवाल है इस पर? निम्नलिखित पर विचार कीजिए। राष्ट्रीय राजमार्ग नौ, राष्ट्रीय राजमार्ग चार, यमुना, असोला भट्टी वन्यजीव अभयारण्य, नवीन ओखला औद्योगिक विकास प्राधिकरण। उपर्युक्त में से कितनों का संबंध दिल्ली से है? केवल दो, केवल तीन, केवल चार, सभी पांच।
सबसे पहले राष्ट्रीय राजमार्ग नौ देख लीजिए। राष्ट्रीय राजमार्ग नौ का संबंध दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड सबके साथ है। बेसिकली ये पंजाब से शुरू होकर उत्तराखंड तक हाईवे जाता है, एन एच नाइन, और इस दौरान हरियाणा, दिल्ली और उत्तर प्रदेश को क्रॉस करता है। ठीक है, तो कनेक्ट करते हुए कहां से कहां तक है एन एच नाइन? पंजाब से लेकर उत्तराखंड तक, वाया दिल्ली, हरियाणा और उत्तर प्रदेश, यूपी। ठीक है, तो इसका मतलब इसका संबंध तो दिल्ली से है। अगला है राष्ट्रीय राजमार्ग चार, जो कि पूरी तरह से अंडमान निकोबार द्वीप समूह से ताल्लुक रखता है। फिर Asola Bhatti wild life sanctuary, Asola Bhatti wild life sanctuary दक्षिण पूर्व में, दिल्ली के दक्षिण पूर्व दिशा में देखेंगे तो साउथ ईस्ट दिल्ली में असोला भट्टी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, तो ये भी दिल्ली से इसका ताल्लुकात है। उसके बाद क्या है, नेक्स्ट है यमुना। आपको पता है यमुना नदी तो बहती ही है दिल्ली होकर, तो यमुना का संबंध तो निश्चित तौर पर दिल्ली के साथ है। और अंतिम है नवीन ओखला औद्योगिक विकास प्राधिकरण। अब ऐसे सुनने में आपको समझ नहीं आ रहा होगा, लेकिन दरअसल ये नोएडा है। ठीक है, new Okhla industrial development authority, तो नोएडा को ही बोलते हैं नवीन ओखला औद्योगिक, उसकी हिंदी है बेसिकली नवीन ओखला औद्योगिक विकास प्राधिकरण। नोएडा दिल्ली से ताल्लुकात नहीं है इसका, ये उत्तर प्रदेश में गौतम बुद्ध नगर डिस्ट्रिक्ट में है। ठीक है, तो अब देखिए कौन-कौन से सही हैं और कौन-कौन से गलत। राष्ट्रीय राजमार्ग दिल्ली का संबंध है क्योंकि ये पंजाब से निकलकर हरियाणा, दिल्ली होते हुए उत्तर प्रदेश होते हुए उत्तराखंड तक जाती है, तो ये तो सही है। राष्ट्रीय राजमार्ग चार का संबंध नहीं है क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ अंडमान निकोबार से संबंधित है। यमुना का संबंध तो है ही। असोला भट्टी वन्य जीव अभ्यारण्य दिल्ली में ही है। नवीन ओखला औद्योगिक विकास प्राधिकरण दिल्ली में नहीं है, तो केवल तीन इसका सही उत्तर होगा, ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट, पश्चिमी अफ्रीकी देश कैमरून में पश्चिमी इलाके में पिछले दिनों हमला हुआ है। बामुंडा नाम के शहर में हुए इस हमले में दस से ज्यादा लोगों की मौत हो गई। ठीक है, देश के सबसे बड़े अलगाववादी समूह अंबाजोनिया डिफेंस फोर्सेस ने इस हमले की जिम्मेदारी नहीं ली है। इसके बावजूद इस हमले को एंग्लोफोन संकट से जोड़कर देखा जा रहा है। तो दो यहां नए टर्म आपको दिख रहे हैं जो आपके लिए बहुत जरूरी है जानना। आजकल UPSC ऐसे ही सवाल बनाती है। एम्बोजोनिया डिफेंस फोर्सेस, ठीक है, और दूसरा टर्म है एंग्लोफोन संकट। चलिए आगे देखते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करेंगे कैमरून की, तो कैमरून अफ्रीका के पश्चिमी हिस्से में अवस्थित है। ये कैमरून है, ठीक है, यहां है कैमरून। इसकी अगर सीमा की बात करें तो कैमरून की सीमा लगती है नाइजीरिया से, चाड से, सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक से, कॉन्गो से, गैबन से और इक्वेटोरियल गिनी से। एक तरफ से किसी भी तरफ से आप याद कर सकते हैं, Equatorial Guinea, Gabon, Republic of Congo, Central African Republic, Chad और नाइजीरिया से। दक्षिण पश्चिम में इसके ये अटलांटिक महासागर से लगा हुआ है, अटलांटिक महासागर, ठीक है। उत्तर में इसके लेक चाड है। यहां जो लेक देख रहे हैं इसके पहले बारे में हम लोगों ने पहले भी बातचीत की है। लेक चाड इसके साथ जुड़ा हुआ है। चार देश इसमें शामिल हैं लेक चाड में, चार देशों का क्षेत्र है। उत्तर में यहाँ है लेक चाड। देखिए लेक चाड ये है और अक्सर खबरों में रहता है, इससे सवाल बन सकता है। लेक चाड में चार कंट्रीज कौन कौन है? नाइजर, फिर चाड, इधर नाइजीरिया और सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक, ठीक है, सॉरी कैमरून, कैमरून तो है ही ना। तो चार कंट्रीज लेक में कौन कौन हो गए? नाइजीरिया, यहां जो नहीं दिख रहा है वो नाइ-, नाइजर और चाड और ये कैमरून यहां से है, ठीक है, ये वाले पोर्शन पे। तो इन चार कंट्रीज को आपको याद रखना होगा, ठीक। अब इसमें उत्तर में देखेंगे तो मंडारा माउंटेन्स है, मंडारा माउंटेन्स। उत्तर मध्य में अदामावा माउंटेन्स है, अदामावा माउंटेन्स। फिर यहां माम्बिया माउंटेन्स है, माम्बिया माउंटेन्स, ठीक। यहां माउंट कैमरून है, पीक है जो कि माउंट कैमरून दक्षिण पश्चिम में। तो ये सारी चीजें आपको यहां पर याद रखनी है। आइए एक सवाल देख लेते हैं इस पर। सवाल है निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। पहला है अम्बाजोनिया, और ऊपर देखिए टाइटल अलग देश की मांग। UPSC आजकल ऐसे सवाल खूब पूछता है। तो Ambazonia Cameroon, Kivu DR Congo, Cabinda Angola, Togoland Libya. कह रहा है कितने युग्म इसमें सही सुमेलित हैं, केवल एक, केवल दो, केवल तीन या फिर सभी चार। आजकल UPSC का जो फोकस है वो ऐसी ही जगहों पर रहता है जहां आंतरिक कलह चल रही हो, आंतरिक अशांति चल रही हो और उसकी वजह से वो चर्चा में हो, तो UPSC सवाल पूछ लेता है। तो ऐसे ऐसे जगहों को आपको कभी भी इग्नोर नहीं करना है, ठीक है। चलिए आइए देखें, ये कैमरून हो गया। कैमरून का ये जो हिस्सा है, इस यहीं पे अंबाजोनिया इसी को बोलते हैं, और यहीं पर अंबाजोनिया डिफेंस फोर्स बहुत ज्यादा एक्टिव है, ठीक है। कैमरून का जो पश्चिमी क्षेत्र है, पश्चिमी क्षेत्र है वो अंबाजोनिया देश की मांग कर रहा है, ये वाला क्षेत्र। तो अंबाजोनिया जो देश है इसकी डिमांड 2007 से ही चल रही। एक बड़ा रीजन ये है कि ये अंबाजोनिया में ये लोग यहाँ जो भाषा बोलते हैं अंग्रेजी भाषा बोलते हैं, यहाँ की अधिकांश आबादी इंग्लिश भाषा बोलती है, जबकि अन्य जो देश के हिस्से हैं उसमें अलग-अलग भाषाएं बोली जाती हैं, दूसरी भाषाएं बोली जाती हैं। और ये डिफरेंस आया है कॉलोनियल एरा के चलते, औपनिवेशिक एरा के चलते, ठीक है। तो पश्चिमी और उत्तर पश्चिम में रहने वाले लोगों को कैमरून के दूसरे हिस्सों में प्रताड़ित किया जाता है, इसलिए ये लोग यहाँ अलग हिस्से की, अलग देश की मांग कर रहे हैं 2007 से। और जो अंबोनिया डिफेंस फोर्सेस है वो इसी डिमांड के लिए काम करने वाला एक मिलिटेंट ग्रुप है, ठीक है। अगला है Kivu, Democratic Republic of Congo यानी डीआरसी के पश्चिम में देखेंगे तो हमने झील कई सारे पढ़े हैं, तो यहाँ युगांडा है, यहाँ रवांडा है, यहाँ बुरुंडी है। युगांडा से सटे हुए ये जो इलाका है, ठीक है, युगांडा, रवांडा और बुरुंडी से सटा हुआ ये जो इलाका है पूरा, ये कीवू है। तो ये नॉर्थ कीवू है और ये साउथ कीवू है। ये भी अलग देश की मांग यहां भी चल रहा है। यहां M twenty three rebel group बहुत ज्यादा एक्टिव है, इसका बहुत दबदबा है। यहाँ सेना और रेबल के ग्रुप के बीच में कई बार खूनी संघर्ष हुआ है। अगला है काबिंडा। अंगोला का map देख रहा है आपको, देखिए देखने पर क्या लगता है, काबिंडा लगता है कि डीआरसी का पार्ट है, ये डीआरसी है। डीआरसी के पार्ट में यहां ये जो है ये है काबिंडा, ठीक है।
अब ऐसे लगता है कि डीआरसी का पार्ट है, लेकिन ये है अंगोला का हिस्सा, और अंगोला और काबिंडा के बीच डीआरसी कांगो का भूक्षेत्र आता है। ठीक है, ये वाला जो इलाका है ये डीआरसी का है, अंगोला इधर है और अंगोला उधर भी है। ठीक है, तो यही भूक्षेत्र जो है, कुछ किलोमीटर जो इलाका है, ये डीआर कांगो को अटलांटिक महासागर तक एक्सेस देता है। डीआरसी यहीं से ऐसे लगा हुआ है, अदरवाइज इसके दोनों तरफ अंगोला का भूक्षेत्र आता है। तो सीधे सीधे ये समझ में आता है कि ये भी औपनिवेशिक काल में किया हुआ एडजस्टमेंट था जो आज तक चल रहा है। ठीक है, लंबे अरसे से काबिंडा देश की मांग चल रही है, अलग काबिंडा देश की, और काबिंडा में जो सक्रिय ग्रुप है वो है front for the liberation of the enclave of Cabinda. ठीक है, front for the liberation of enclave of Cabinda. इसके बीच और सरकार के बीच खूनी संघर्ष कई बार होते रहता है, अंगोला की सरकार के बीच। अगला है लीबिया में टोबोलैंड की मांग। लीबिया कहाँ है? ये रहा लीबिया। ठीक है, दक्षिणी लीबिया में देखेंगे ये वाला हिस्सा, ये अलग देश की डिमांड कर रहा है जो अभी है लीबिया का ही पार्ट, इसी को कहते हैं टोबोलैंड। यहां जो खानाबदोश जनजातियां हैं, घुमंतु जो जनजातियां हैं, वो अलग देश टोबोलैंड की मांग कर रही हैं। तो इस क्वेश्चन में अगर देखें तो चारों ही ऑप्शन बिल्कुल ठीक है, Ambazonia, Cameroon, Kivu, DR Congo, Cabinda, Angola और टोबोलैंड लीबिया, चारों सही जवाब है इसका ऑप्शन डी। चलिए, हाल ही में पंद्रहवीं भारत जापान मंत्री स्तरीय रणनीतिक वार्ता के लिए जापान के विदेश मंत्री योशिमासा हयाशी ने भारत की दो दिवसीय यात्रा की है। ठीक है, पांच महीने के भीतर ये इनकी दूसरी यात्रा है। तो जापान के बारे में हमने पिछले एपिसोड में भी देखा था और इस एपिसोड में भी थोड़ा सा इसको देखेंगे। जापान उत्तरी गोलार्ध में ही है, कोरियाई प्रायद्वीप के पूर्व में। ये कोरियाई पेनिनसुला है जो हमने पिछली बार भी इसको नोटिस किया था और इसके आसपास हमने कई सारे द्वीप भी देखे थे। ये कोरियाई पेनिनसुला है जो चाइना और रशिया से लगा हुआ है, लेकिन इसमें दो देश हैं, नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया। तो इसके पूर्व में ये जो दिख रहा है ये जापान है। जापान में हमने एक बात पिछली बार भी नोटिस की थी कि इसमें सारे द्वीप जो हैं उसमें सबसे बड़ा जो द्वीप है ये है होन्शू। ये वाला जो द्वीप है ये है होन्शू, ठीक है, ये होन्शू। और सबसे उत्तर में है होकाइडो, ये तो होकाइडो, फिर होन्शु, फिर ये वाला शिकोकू है और यहां पर क्यूशु है। तो एक तो इसका क्रम आपको उत्तर से दक्षिण याद रखना होगा, ये आपसे सवाल में पूछा जा सकता है। अगर वाटर बॉडी की बात करें तो japan के उत्तर में देखेंगे तो ओखोट्स्क है, ओखोट्स्क सागर, ठीक है। यहां देखिए सी ऑफ ओखोट्स्क उत्तर में। उसके बाद देखेंगे जो japan सागर है, japan सागर इसको कोरियाई पेनिनसुला से अलग करता है, यानी यहाँ कोरियाई पेनिनसुला है और इसके बीच में यहाँ japan सागर है। तो japan के पश्चिम में japan सागर है जो कोरियाई प्रायद्वीप से इसको अलग करता है, और दक्षिण पश्चिम में पूर्वी चीन सागर है, ठीक है। यहाँ ईस्ट चाइना सी है, तो japan के दक्षिण पश्चिम में ईस्ट चाइना सी है, japan के पश्चिम में सी ऑफ japan है, इसी को पूर्वी सागर भी कहते हैं, ईस्ट सी, ठीक। और नॉर्थ में ओखोत्स्क हो गया। द्वीप मैंने बता दिए हैं चार कौन कौन से हैं महत्वपूर्ण, वो आपको ध्यान पे रखने हैं। कुछ स्ट्रेट भी हैं जो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। आइए स्ट्रेट्स कुछ देख लेते हैं। देखिए पहला स्ट्रेट है लापेरोज स्ट्रेट। लापेरोज स्ट्रेट जो है वो होकाइडो और सखालिन द्वीप, ये ऊपर जो दिख रहा है ये सखालिन द्वीप है, तो सखालिन और होकाइडो के बीच में स्ट्रेट है, इसमें दिख सकता है। चलिए ऐसे ही समझ लीजिए, यहां पर ये सखालिन है और ये है होकाइडो, तो होकाइडो और सखालिन के बीच में है लापेरोज स्ट्रेट। दूसरा ये japan सागर को किससे जोड़ेगा? पश्चिम में japan सागर को अखोटस्क, अखोटस्क से जोड़ता है, ठीक है। तो japan सागर और अखोटस्क के बीच में लापेरोज स्ट्रेट है। दूसरा स्ट्रेट है जिसको बोलते हैं सुगारू स्ट्रेट, ये होकाइडो और होन्शु के बीच में है। ये होकाइडो है और ये होन्शु है, इसके बीच में कौन सा स्ट्रेट है? सुगारू।
ठीक। तीसरा इंपॉर्टेंट स्ट्रेट है जिसको कहते हैं हम कोरिया स्ट्रेट। ये कोरियन पेनिनसुला, खास करके साउथ कोरिया, कोरियन पेनिनसुला भी आएगा तो सही है, लेकिन साउथ कोरिया और japan के बीच में है ये कोरियन स्ट्रेट। ठीक है, इसको क्या कहते हैं? Korean strait. तो सी ऑफ japan को ईस्ट चाइना सी से जोड़ रहा है और साउथ कोरिया को japan के साथ अलग कर रहा है। ठीक है, फिर एक इंपॉर्टेंट स्ट्रेट है जिसको बोलते हैं सुशिमा स्ट्रेट। ये है सुशिमा स्ट्रेट। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि सुशिमा एक आइलैंड है जो इस लोकेशन में है, और हमने इसके अलावा भी इकी स्ट्रेट देखा था, सुशिमा स्ट्रेट देखा था, जेजू देखा था। आपको बताना है कमेंट में कि सुशिमा पर japan का कब्जा है या फिर साउथ कोरिया का कब्जा है, मतलब किसके अधिकार क्षेत्र में आता है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। सुशिमा स्ट्रेट को ही, यहां पर सुशिमा है, सुशिमा स्ट्रेट को ही क्या कहते हैं, इसको या तो सुशिमा कह लीजिए या फिर इसी को ईस्ट चैनल भी कहते हैं। ठीक है, और सुषमा स्ट्रेट का उपयोग करता है प्रशांत महासागर तक रशिया अपने नौसैनिक पहुंच के लिए। तो ये एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। चलिए अब क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप होकाइडो और क्यूशू के बीच स्थित है? होकाइडो और क्यूशू के बीच होन्शू, शिकोकू या फिर नाकानोशिमा। इस प्रश्न का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है और साथ ही सुषमा वाला जो क्वेश्चन मैंने पूछा है वो भी आपको कमेंट बॉक्स में देना है। साथ ही मुझे ये भी बताइएगा कि आज जिस तरीके से हमने क्लास ली है इसको ऑडियो फॉर्मेट में, क्या आपको ये पसंद आया या आपको कोई दिक्कत हो रही है? अगर ये क्लास आपको कंफर्टेबल लगे, ठीक है, और पसंद आए, तो हम क्या कर सकते हैं, कई सारे ऐसी खबरें जो आती हैं करंट अफेयर्स में जो कि महत्वपूर्ण होती हैं, उन्हें हम इस मेथड से ले आ सकते हैं। तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ख्याल रखिए, ठीक से पढ़ाई कीजिए। नमस्कार। हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।